Hello friends, make money trading academy में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले तो मैं आप सब लोगों को ढेर सारी बधाई देना चाहता हूँ। ये आज भारत के लिए एक बहुत ही गर्व का विषय है कि आज हम बहुत सक्सेसफुली मून में लैंड हुए, हमारा चंद्रयान थ्री जो है सक्सेसफुली लैंड हुआ। तो मैं पूरे देशवासियों को ढेर सारी बधाई देता हूँ इतने बड़े सक्सेस के लिए, क्योंकि पूरी दुनिया भर में भारत का ये डंका बज रहा है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज सिर्फ चंद्रयान थ्री ने तूफान नहीं मचाया पूरी दुनिया भर में, आज ऑप्शंस बायर जो हैं वो भी बहुत खुश हैं। ठीक है, आज ऑप्शंस बायर पूरे देश भर में खुश हैं, क्योंकि आज मार्केट ने इतना अच्छा मूव दिया कि जितने भी ऑप्शन बायर हैं वो वेट करते हैं पेशेंस के साथ कि ऐसा दिन आए और इस तरह के ट्रेड को हम मिस ना करें। तो आज का जो टॉपिक था, आपने थंबनेल में पढ़ा होगा कि ऑप्शंस बायर हुए माला माल। तो सही बात है कि आज जो भी ऑप्शंस बायर रहे होंगे वो तो जमकर आज पैसे कमाए होंगे। अब देखिए दोस्तों, मैं बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन करता हूँ तो उसमें दिखाता हूँ किस तरह से क्या हुआ था। देखिए, जो भी मेरे वीडियोस को हमेशा देखते हैं, जो मुझे फॉलो करते हैं, उनको पता है कि मैं पिछले वीडियो में मैंने बताया था, और ये देखिए, ये एक बहुत अच्छा जो है रेजिस्टेंस था। ठीक है ना दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ और आप लोग इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा तो आप लोग को दिखाई देगा कि आज कितना अच्छा अवसर मार्केट ने दिया और जिन्होंने कमाया है वो बहुत जमकर आज उन्होंने कमाया है। ठीक है, जो भी ऑप्शंस बायर हैं मैं उनके लिए बहुत खुश हूँ, क्योंकि कई दिनों से मार्केट जो है वो एक साइडवेज में था, लोगों को कमाने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा था, बट आज मार्केट ने एक बहुत अच्छा मौका दिया और लोगों ने जम के कमाया। वो कहते हैं ना कि जब ऊपर वाला देता है तो देता है छप्पर फाड़ के, तो मार्केट भी वैसे ही है, मार्केट सुप्रीम है। तो वो जिस दिन साइडवेज में रहता है तो आप डिसअपॉइंटेड मत होइए। आपकी अगर एक आध दो दिन स्टॉप लॉस हिट हो जाते हैं तो आप डिसअपॉइंटेड मत होइए, क्योंकि जिस दिन मार्केट आपको देगा ना तो वो छप्पर फाड़ कर देगा। बस आपको पेशेंस के साथ वेट करना है और रिजल्ट आप चिंता मत कीजिए, मार्केट आपको अच्छे रिजल्ट अच्छे रिवॉर्ड आपको देगा। ठीक है, तो देखिए मैंने ये दिखाया था कि मार्केट जो है एक बहुत अच्छा सपोर्ट लेकर, अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो ये देखिए वीडियो में कि मार्केट ने एक बहुत अच्छा सपोर्ट लिया था, जो ये कई दिनों से मार्केट यहाँ इसके बीच में मूव कर रहा था, यहाँ पे सपोर्ट लिया था। सपोर्ट लेने के बाद मार्केट, मैं एक बार मार्कर से शो करता हूँ ताकि आप लोग समझ पाएँ। देखिए मार्केट यहाँ आकर इस सपोर्ट पर, जहाँ पर पिछले कई दिनों से मार्केट सपोर्ट ले रहा था, यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर मूव कर रहा था दोस्तों। ठीक है, और लेकिन हो क्या रहा था कि ऊपर एक रेजिस्टेंस था। इस जगह पे अगर आप देखें तो डेली टाइम फ्रेम में, डेली टाइम फ्रेम में दोस्तों ये एक रेजिस्टेंस था। आप देखें यहाँ पे, यहाँ पर मार्केट को एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस मिला था, जहां से मार्केट बहुत नीचे तक आया था दोस्तों, बहुत नीचे तक। तो ये एक मेजर रेजिस्टेंस था और पिछले कई दिनों से आप देखे होंगे कि मार्केट जब भी गया है यहाँ पे तो रेजिस्टेंस लिया था, फिर यहाँ पर ब्रेकआउट देखे लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। इसी के बीच में कई दिनों तक मार्केट था, कई दिनों तक, लगभग थर्टी टू डेज तक था यहाँ पे दोस्तों। ये मैंने चूंकि पहले देख लिया है इसलिए मैं बता रहा हूँ, थर्टी टू डेज तक था। उसके बाद मार्केट ने ब्रेकआउट देके ऊपर गया था और फिर सपोर्ट ब्रेक करके ये सपोर्ट लेकर और वापस यहाँ से कम बैक कर रहा है, ऊपर जाने का सोच रहा था। ठीक है, तो मैं बार बार लोगों को बता रहा था कि ये जो छोटे छोटे मूव आ रहे हैं, आप सब लोग तैयार हो जाइए, क्योंकि जिस दिन ये ब्रेकआउट देगा, ठीक है, जिस दिन ब्रेकआउट देगा एक बहुत अच्छा खासा मूव मिलेगा और नेक्स्ट टारगेट, नेक्स्ट टारगेट ये हमारा होगा। ये जो हाई था ना, ये मैंने मार्क करके रखा था।
और हाँ दोस्तों, जो हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं करते, मैं उनसे कह रहा हूँ कि आप एक काम कर सकते हैं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे ही आप देखिएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उसे जाकर आप अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं हर दिन मंडे टू फ्राइडे शाम के नौ से लेकर साढ़े नौ बजे तक मैं ऑनलाइन रहता हूँ और लोग, बहुत सारे लोग आते हैं जो अपने क्वेश्चंस रखते हैं, अपने सवाल रखते हैं, उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं और बैंक निफ्टी का हम लोग एनालिसिस करते हैं। तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और हर दिन मैं ये लेवल्स मैं शो करता रहता हूँ, दिखाता रहता हूँ कि मार्केट अभी कहाँ पर है और कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, मैं सारा ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो जो भी हमारे टेलीग्राम के जो फ्रेंड्स हैं, जो जुड़े हुए हैं, उनको पता है दोस्तों, ये मैंने मार्क करके रखा था कि अगर ये मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट देता है तो हमें एक अच्छा खासा मूव मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और ये अगर ब्रेकआउट देगा तो ये हमारा नेक्स्ट टारगेट ये होगा। तो देखिए आज हमने ट्रेड कैसे लिया, और जो भी ऑप्शंस बायर हैं उनको मैं बार बार कहता हूं दोस्तों कि ऑप्शंस बायर के लिए हमेशा मोमेंटम मार्केट में ये हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर मार्केट में मोमेंटम है तभी आप ट्रेड लीजिए, अगर मार्केट साइडवेज में है तो आप उस मार्केट से आप बाहर ही रहिए, अवॉइड कीजिए, क्योंकि हमारा चांसेस ज़्यादा होता है कि साइडवेज मार्केट में हमारे स्टॉप लॉस हिट हो जाए। बट अगर मार्केट में अच्छा मोमेंटम रहता है ना दोस्तों, तो क्या होता है हमारे प्रीमियम बहुत तेजी से बढ़ते हैं, क्योंकि हम ऑप्शन बायर हैं, हम सेलर नहीं हैं। जो सेलर होते हैं जो साइडवेज में ही पैसे कमा लेते हैं, बट ऑप्शन बायर तब कमाते हैं जब मार्केट एक अच्छा मूव देता है ऊपर की तरफ। तो आज मार्केट ने बिल्कुल वैसे ही किया, बहुत ही अच्छा मूव दिया। आइए दोस्तों हम लोग पांच मिनट के चार्ट पे चलते हैं, फिर मैं इस पर डिस्कस करता हूँ, ठीक है। इसे एक बार हम लोग कर लेते हैं फाइव मिनट के चार्ट पे दोस्तों। पहले इसमें लेवल को मार्क कर देता हूँ, देखिए कितना अच्छे से लेवल जो है उसने रेस्पेक्ट किया, लेवल टू लेवल देखिए मार्केट किस तरह से रीच किया। अभी आते हैं हम लोग दोस्तों डेली फाइव मिनट के चार्ट पे, ठीक है। ये हो गया दोस्तों फाइव मिनट का चार्ट। अब देखिए दोस्तों, मैंने सुबह ही अपने टेलीग्राम में भी मैंने पोस्ट किया था, ठीक है। आप अगर जाएंगे तो देख सकते हैं, आप अभी के अभी आप ज्वाइन कीजिए और आप देख पाएंगे टेलीग्राम में मैंने आज डिस्कस किया था, शेयर भी किया था। ये आप देखिए दोस्तों, आज सुबह मार्केट जो है यहाँ खुला था। पहले थोड़ा सा मैं और दिखा दूं कि पिछले कई दिनों से मार्केट दोस्तों, आप देखिए यहाँ मैं दिखा देता हूँ, पिछले कई दिनों से दोस्तों ये जो मार्केट है यहाँ, सॉरी एक्सक्यूज मी, आपको दिखाता हूँ, पिछले कई दिनों से दोस्तों ये मार्केट जो है यहाँ पे, यहाँ से गिरा, फिर यहाँ आके रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर गया बट इसके ऊपर नहीं जा पाया, फिर मार्केट ऐसे रहा, फिर यहाँ से मार्केट नीचे आ गया, फिर अगले दिन मार्केट यहाँ खुला, फिर नीचे आ गया। तो मतलब पिछले कई दिनों से एक दो तीन चार, मतलब लगभग तीन चार दिनों से मार्केट इसी रेंज में था, इसे ब्रेकआउट नहीं दे रहा था। तो मैं बार बार सबसे कह रहा था कि आप सब लोग बेसब्री से सिर्फ वेट करो। मार्केट सिर्फ क्या है, मार्केट जो है ना दोस्तों ट्रेडर से सिर्फ मांगता है एक चीज़, वो है दोस्तों पेशेंस, ठीक है। आपको सिर्फ पेशेंस रखने की जरूरत है और आप डिसिप्लिन्ड वे में आप फॉलो कीजिए, आप प्रोसेस फॉलो कीजिए। और जब भी साइडवेज में रहे मार्केट तो आप पैनिक मत होइए, आप जान के रखिए कि अगर मार्केट साइडवेज में है तो बहुत ही अच्छा क्या है ये हमारे लिए होने वाला है, क्योंकि जिस साइड में मार्केट मूव करेगा उस साइड बहुत अच्छा मोमेंटम में मार्केट ब्रेकआउट करेगा, तो हमें अच्छा ट्रेड मिलेगा, ठीक है, क्योंकि हम ऑप्शन बायर हैं। तो मैंने सबको बताया था कि इतने दिन से यहाँ पे मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है, बार बार मार्केट यहाँ से नीचे आ जा रहा है। और कल भी देखिए, मैं थोड़ा चार्ट को बड़ा करता हूँ दोस्तों, ये थोड़ा चार्ट को बड़ा करता हूँ। कल भी दोस्तों देखिए यहाँ से मार्केट आया और नीचे चला गया था, ठीक है। इसे एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा चार्ट को। ये देखिए ये लेवल था दोस्तों, ठीक है, ये लेवल था। और आज क्या हुआ दोस्तों, आज वापस से मार्केट जो है खुला, और ये दिखाता हूं आपको, आज मार्केट यहाँ खुला, ऊपर गया, यहाँ से रिजेक्शन मिला। जो ये रेजिस्टेंस था, क्योंकि ये डेली टाइम फ्रेम में बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन, ये रेजिस्टेंस लेवल था, आपको मैंने पहले दिखलाया डेली चार्ट का खोलकर, तो ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, यहाँ से मार्केट को रिजेक्शन मिला और मार्केट नीचे आया। लेकिन जो कल की जो क्लोजिंग थी दोस्तों, कल की क्लोजिंग यहाँ हुई थी, यहीं से मार्केट ने सपोर्ट ले लिया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया, बट इस सपोर्ट पे वापस मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर जाने लगा। फिर मैंने पोस्ट किया था दोस्तों, और मैंने पोस्ट किया था टेलीग्राम में भी, और आप लोग देखें जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं पिछले कई दिनों से, कई महीनों से, उनको पता होगा दोस्तों कि मैंने ट्रेंड लाइन के ऊपर एक वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। मैं बार बार कहता हूं कि जैसे ही मार्केट ऐसा फॉर्मेशन हो, हमें तुरंत ढूंढना है कि दो जो स्विंग हाइज हैं उसे हम तुरंत मार्क करते हैं, स्विंग हाइज, ठीक है। और अगर कोई सपोर्ट बन रहा है तो हम सपोर्ट को तुरंत ड्रॉ कर लेते हैं। अब अगर आप गौर से देखें दोस्तों, गौर से देखें अगर आप, तो ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। जिनको डिसेंडिंग ट्रायंगल के बारे में नहीं पता दोस्तों, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिसेंडिंग ट्रायंगल के बारे में मैं लिंक डाल दूंगा, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, मैंने बहुत अच्छे से बनाया हुआ है, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी डिसेंडिंग ट्रायंगल को किस तरह से ट्रेड करना है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि ट्रेंड लाइन, मैं बार बार कहता हूँ, इवन मैं ट्रेंड लाइन के ऊपर भी एक वीडियो बनाया हुआ हूँ कि ट्रेंड लाइन अगर ब्रेकआउट हो या ट्रेंड लाइन पे हमें किस तरह से ट्रेड लेना है, ठीक है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग देख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, मार्केट जो है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लिया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया, और मैंने टेलीग्राम में सुबह ही पोस्ट कर दिया था कि अब ये एक अच्छा फॉर्मेशन बना है, अब ये ब्रेकआउट होगा तो हम यहाँ बाई कर सकते हैं, और इमीडिएट जो हमारा टारगेट यहाँ पर हमारा इमीडिएट टारगेट होगा। क्यों? क्योंकि ये एक मेजर रेजिस्टेंस है डेली टाइम फ्रेम पे, और मैंने कह दिया था कि अगर ये ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट होने के बाद अगर थोड़ा कंसोलिडेट करे, या तो यहाँ से अगर प्राइस जो हमारा है ऊपर गया और यहाँ पे आके अगर लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया और मार्केट थोड़ा सा ही करेक्शन हुआ, ज़्यादा नहीं, और उसके बाद अगर ग्रीन कैंडल बनता है तो यहाँ पे हमें बाई करना है और नीचे का स्टॉप लॉस लेना है और ऊपर तक हम राइड करेंगे। क्योंकि दोस्तों नेक्स्ट जो हमारा टारगेट था वो ये था, मैंने सबको मैंने ड्रॉ करके भेजा था, आप लोग भी देख सकते हैं, टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे तो आप देख पाएंगे, मैंने सुबह पोस्ट किया था, तो यहाँ पे मैंने टारगेट दिया था। तो देखिए दोस्तों आज मार्केट ने कितना अच्छा मार्केट ने ये दिखलाया अपना मूव, ये मैं एक बार दिखाता हूँ आपको। अभी देखिए सुबह से मार्केट ने इतना अच्छा मूव दिया, ये आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पे अगर पहला ट्रेड अगर जिसने लिया है तो आज मार्केट ने कितना मूव दिया दोस्तों, ये स्पॉट में लगभग पाँच सौ रुपये का मूव दिया, आप देख पा रहे हैं ऊपर देखिए फाइव हंड्रेड रुपीज, पाँच सौ रुपये का मूव दिया है ऑप्शंस में, ये स्पॉट में, सॉरी स्पॉट में। तो अब अगर स्पॉट में अगर दिया है पाँच सौ रुपये का मूव ऑप्शन बैंक निफ्टी ने, तो ऑप्शंस में अगर आपने एट द मनी भी अगर ट्रेड लिया होगा, ये जो लेवल है दोस्तों, ये हमको दिखा, मैं दिखा देता हूँ, ये जो लेवल है अगर यहाँ पे खरीदा होगा तो ये कितना है फोर्टी फोर थाउजेंड। तो अगर फोर्टी फोर थाउजेंड का अगर आपने सी भी लिया होगा तो मार्केट जो है अगर 500 पॉइंट ऊपर गया है तो ऑलमोस्ट जो है 50 परसेंट, ऑलमोस्ट 50 परसेंट जो होता है वो हमें ऑप्शंस में मिल जाता है प्रीमियम, ठीक है। अब देखते हैं, आइए ऑप्शंस में दिखाता हूँ। ये तो हो गया दोस्तों हमारा जो स्पॉट प्राइस है। तो अगर जिसने भी आज यहाँ पे एंट्री लिया होगा, आज मार्केट ने बहुत अच्छा खासा उनको प्रॉफिट कमा के दिया होगा। अब सिंपल सी बात मैं आपको दिखाता हूँ कि इतने दिन से अगर कंसोलिडेशन हो रहा था और ये मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर रहा था, बार बार यहाँ पे टकरा रहा था, फिर नीचे आ रहा था मार्केट, फिर ऊपर गया नीचे आ रहा था, फिर मार्केट ऊपर गया टच किया नीचे आ रहा था, तो ये रेजिस्टेंस वीक हो गया था। तो अब जो है रेजिस्टेंस टूटने पे मुझे यकीन था कि अभी हमें नेक्स्ट टारगेट यहाँ तक मिल जाएगा, नेक्स्ट टारगेट हमें यहाँ तक मिलना चाहिए, ठीक है। और मैंने अपने ग्रुप में मैंने शेयर भी किया था कि नेक्स्ट टारगेट हम यहाँ तक अचीव करेंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, आइए हम लोग एक बार ऑप्शंस का चार्ट खोलते हैं, देखते हैं क्या हुआ दोस्तों। ऑप्शंस में देखिए, ये ऑप्शंस का चार्ट है, मैं एक बार खोल लेता हूँ। फोर्टी फोर थाउजेंड का सी मैं खोल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए फोर्टी फोर थाउजेंड का ये सी है, ठीक है। आप यहाँ पढ़ पा रहे होंगे, यहाँ लिखा है फोर्टी फोर थाउजेंड का सी है, यहाँ पे आप देखिए फोर्टी फोर थाउजेंड सी, ठीक है। तो हमने अगर ये देखा, अब आप देखिए ऑप्शंस में भी देखिए गौर से, ऑप्शंस का, ये ऑप्शंस का चार्ट है दोस्तों, ठीक है। एक बार मैं इसे थोड़ा हटा के करता हूँ, थोड़ा सा इसे ऐसे कर देता हूँ। अब दोस्तों देखिए ये ऑप्शंस का चार्ट है और पिछले कई दिनों से, पिछले कई दिनों से मार्केट जो है इसी रेंज में है दोस्तों। अगर आप गौर से देखें तो मार्केट जो है पिछले कई दिनों से इसी रेंज में था, मतलब इसे ब्रेकआउट नहीं कर रहा था और इसी रेंज में मार्केट मूव कर रहा था पिछले कई दिनों से, लगभग 18 तारीख से 18, 21, 22, 23, लगभग इतने दिनों से मार्केट इसी में मूव कर रहा था। और मैं बार बार सबको कह रहा था कि आप अगर साइडवेज में फंसे हैं तो आप परेशान मत होइए, ठीक है। एक आध दिन अगर आपके स्टॉप लॉस हिट होते हैं तो आप परेशान मत होइए। जिस दिन आपको ब्रेकआउट मिलेगा बस आप पेशेंस के साथ डिसिप्लिन्ड वे में ट्रेड करें और आप अपने प्रोसेस को फॉलो करें। अगर आपको कोई सेटअप बनता है तो आप ट्रेड करें। तो देखिए कितना अच्छा जो सेटअप बना था आज, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये ऑप्शन का चार्ट है, ठीक है। अभी, अभी आप गौर से देखिए, जिन्हें, जिन्होंने अगर मेरे वीडियोस को देखा होगा तो मैं कितनी बार जिक्र कर चुका हूं कि trend line strategy, trend line strategy, ठीक है। जिनको भी पता होगा ट्रेंड लाइन के बारे में तो ठीक है, जिन्हें नहीं पता है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा लिंक, आप उसे जाके तुरंत देख सकते हैं, आपको मालूम पड़ेगा। ये मेरा one of the favourite setup है, ठीक है। मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हुए हैं कि इस तरह का कभी भी अगर ट्रेंड लाइन बनता है तो इसे कभी मत मिस कीजिए। और आप अगर गौर से देखें, यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, सॉरी थोड़ा सा मैं रिमूव करके बनाता हूँ। आप देखिए दोस्तों, यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन लिया, यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन लिया। तो अब चांसेस आर वेरी हाई कि अब ये तोड़ेगा जब तो बहुत अच्छा मोमेंटम मिलेगा, क्योंकि अभी ये रेजिस्टेंस जो है ये वीक हो चुका है, ठीक है, ये वीक हो चुका है। तो दोस्तों ये देखिए, जो मैंने एंट्री लिया था यहाँ पर दिखा देता हूँ, जो मैंने स्पॉट में मैंने एंट्री लिया था वो कितने बजे लिया था दोस्तों, एक बार मैं सबको रिमूव कर देता हूँ। स्पॉट में मैंने एंट्री लिया था लगभग कितने बजे, यहाँ पर दस बज के पैंतीस मिनट पे, ठीक है, दस बज के पैंतीस मिनट पे, क्योंकि मुझे एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन मिल गया था। अब मैंने क्या किया, तुरंत मैं ऑप्शंस का चार्ट मैंने ओपन किया और ऑप्शंस में देखिए दोस्तों, ऑप्शंस में कितना अच्छा चार्ट बन रहा था और ये जैसे ही ब्रेकआउट देता है दोस्तों, ठीक है, अब दस बज के पैंतीस मिनट यहाँ पर हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर, ठीक है, जिसको पता होगा लोअर हाई लोअर लो का फॉर्मेशन मैंने कई बार वीडियो में डिस, डिस्कस किया है। नहीं अगर आप जानते हैं तो आप देखिएगा, मैंने एक वीडियो डाला हुआ है कि कैसे हम महीने के एक लाख रुपए कमा सकते हैं, मैं वो भी लिंक में डाल दूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे भी देख लीजिएगा। मैंने दो स्ट्रेटजी पे बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, ट्रेंड लाइन के ऊपर भी डिस्कस किया हुआ है और डाउ थ्योरी के अकॉर्डिंगली जो higher high higher low lower high lower low जिसके ऊपर मैंने डिस्कशन किया हुआ है कि उस तरह का फॉर्मेशन हो तो कैसे ट्रेड लेना है। तो देखिए जैसे ही ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर आता है, ठीक है, मैंने क्या किया था, वन मिनट का चार्ट दोस्तों खोल लिया था, क्योंकि वन मिनट के चार्ट पे क्या होता है दोस्तों, हमें स्टॉप लॉस छोटा मिल जाता है। अब ये देखिए कैसे छोटा मिलता है वो मैं दिखाता हूँ। अब आप देखिए आज है कितना, आज है दोस्तों तेईस तारीख, ठीक है। मैं चार्ट को थोड़ा बड़ा करता हूँ दोस्तों, आप लोग समझ पाएंगे, थोड़ा चार्ट को बड़ा करता हूँ। ये दोस्तों देखिए आज है तेईस तारीख, ये पहली कैंडल है, ठीक है, तेईस तारीख की पहली कैंडल है। अब आप देखें ये जब कैंडल जब इसी रेजिस्टेंस के यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, उसके बाद जो है प्राइस इस तरह से जा रहा था, ठीक है, और कोई ट्रेंड लाइन नहीं बन पा रहा था, ठीक है। तो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है राउंडिंग बॉटम के ऊपर दोस्तों, राउंडिंग बॉटम, ठीक है, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके उसे देख सकते हैं, राउंडिंग बॉटम। तो मैंने कहा हुआ है कि राउंडिंग बॉटम जो होता है वो अगर इस तरह का फॉर्मेशन अगर दिख रहा है आपको तो आप समझ जाइए कि मार्केट जहां से खुला है वहां तक तो मिनिमम जाएगा मार्केट, ये मैंने शेयर किया हुआ है। और अगर सामने कोई रेजिस्टेंस है और अगर वो ब्रेकआउट देता है तो मार्केट ऑलमोस्ट जो ये होता है ना, ये डिफरेंस, ठीक है, यहाँ से लेके रेजिस्टेंस पॉइंट से लेके बॉटम तक, उतना मार्केट आराम से देता है। और चूंकि मैंने तो मार्क करके रखा था टाइम फ्रेम पे, मतलब सॉरी स्पॉट के प्राइस पे, तो वहां तक तो हमें ट्रेड करना ही चाहिए था। तो अब देखिए, ये देखिए मैं एक बार दिखाता हूँ चार्ट को, थोड़ा सा मिनिमाइज करता हूँ। अगर दोस्तों आपने यहाँ पर कहीं एंट्री लिया होगा, अगर यहाँ पर कहीं अगर एंट्री लिया होगा, अगर नहीं भी यहाँ, अगर यहाँ भी एंट्री लिया होगा आपने, तो मार्केट ने दोस्तों कितना मूव दिया आज एक बार दिखा देता हूँ मैं। ये ऑप्शंस का चार्ट खोला दोस्तों, ऑप्शंस का फोर्टी फोर थाउजेंड का ये देखिए सी है, ठीक है। अब ऑप्शंस के चार्ट में आप देख लीजिए दोस्तों कितना मूव किया है मार्केट आज, ठीक है। हाँ ये मैं दिखा देता हूँ, अगर आपने यहाँ कहीं ट्रेड लिया होगा तो ऑप्शंस ने कितना दिया है मूव दोस्तों, लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट, तीन सौ तैंतीस पॉइंट। और स्पॉट प्राइस में कितना मार्केट मूव किया था, पाँच सौ, और पाँच सौ का आधा होता है दोस्तों ढाई सौ होता है। अब देखिए मैंने आपको कई बार कहा है कि हम ऑप्शंस बायर के लिए सबसे अच्छा दिन होता है जिस दिन मार्केट में अच्छा खासा मोमेंटम रहे। तो आज मार्केट सोचिए कि हाफ के ऊपर 500 का हाफ होता है दोस्तों कितना, 500 का हाफ होता है 250, लेकिन मार्केट ऑप्शंस में कितना मूव किया आज, लगभग 333 पॉइंट। तो आज आप अगर सोचिए कि प्राइस इस जगह पे अगर है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस जगह पे अगर आपने बाई भी किया होगा तो यहाँ पर ऑप्शंस का प्राइस क्या चल रहा है दोस्तों, ऑप्शंस का प्राइस चल रहा है यहाँ पे वन सेवेंटी फाइव रुपीज़, जिस वक्त यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था। तो वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ अगर ऑप्शंस का प्राइस था, और मान के चलिए कि अगर आपने टू हंड्रेड क्वांटिटी में भी ट्रेड किया होगा, टू हंड्रेड क्वांटिटी में भी अगर ट्रेड किया होगा तो कितना रुपया लगा होगा आपका वन सेवेंटी फाइव क्वांटिटी का दोस्तों, आपका सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपया लगा होगा, सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये। लेकिन अगर आप बने रहे होंगे, इतने दिनों का जो आपका सब्र था, जो कई दिनों से मार्केट इसको ब्रेक नहीं कर रहा था, आप वेट कर रहे थे, और अगर आज आप बने रहे होंगे तो कितना पॉइंट यहाँ दिख रहा है दोस्तों, ये आप देखिए दो सौ पॉइंट जो है, सॉरी हाँ, दो सौ क्वांटिटी जो है, और तीन सौ तैंतीस रुपये ऊपर गया है मार्केट, ऑप्शंस में दिया है तीन सौ तैंतीस रुपये। तो अगर आज आप सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये लगाए होते तो आज छाछठ हज़ार रुपये आपके आसपास प्रॉफिट होता। अब सोचिए जो लाखों में या दो चार पाँच लाख रुपए में लगाए होंगे तो आज वो कितने लाखों रुपए कमाए होंगे। तो आज तो मैं कहता हूं दोस्तों ऑप्शंस बायर के लिए आज ये बेस्ट डे था। तो ऐसे ही दिन के लिए हमें बेसब्री से बैठना होता है, और आपको मार्केट हमेशा कहता है बस आप पेशेंस के साथ बैठे रहो, रिवॉर्ड देना काम हमारा है, आप बस अपने प्रोसेस को फॉलो करो। तो आप देखो स्पॉट में भी कितना अच्छा मूव किया, और सॉरी ये ऑप्शंस में भी कितना अच्छा मूव किया। और ऑप्शंस में आप देख पा रहे हैं गौर से, मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं इसे फाइव मिनट कर देता हूँ दोस्तों, एक बार देखिए ऑप्शंस के चार्ट में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब ऑप्शंस में जब प्रीमियम भागता है ना तो कितना तेजी से भागता है। ये देखिए इस कैंडल पे मैंने कर्सर रखा है, ऊपर देखिए सिक्सटी रुपीज़ बढ़ा, एक ही कैंडल में साठ पॉइंट ऊपर ऑप्शंस में। इस कैंडल में देखिए एक ही कैंडल में अड़तीस पॉइंट ऊपर, इस कैंडल को देखिए एक ही कैंडल में फिफ्टी सिक्स पॉइंट्स ऊपर, इस कैंडल को देखिए एक ही पॉइंट में सेवेंटी नाइन यानी कि एट्टी रुपीज़ का प्रॉफिट। तो इतने तेजी से मार्केट ऊपर गया है, ठीक है। तो जब भी इस तरह के ब्रेकआउट मिलते हैं कई दिनों के बाद, तो ऐसे ट्रेड को मिस मत कीजिए। और हाँ, हम लोगों का सबसे बड़ा दुश्मन क्या है पता है? हम लोगों का सबसे बड़ा दुश्मन है हम खुद। हम खुद, हम लोग क्या करते हैं, हम जैसे ही प्रॉफिट आना शुरू होता है हम डर जाते हैं और हम लोग प्रॉफिट को थोड़े में ही बुक करके निकल लेते हैं। स्टॉप लॉस तो हम पूरा लेते हैं, लॉस हम पूरा लेते हैं, लेकिन प्रॉफिट हम पूरा बुक नहीं कर पाते। तो अपने दुश्मन हम खुद हैं। तो इसलिए मैं कहता हूं जब भी देखिए इस तरह का मूव अगर आए कि higher high higher low formation हो रहा है दोस्तों, ये मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों, अगर इस तरह कभी भी अगर मार्केट में जा रहा है, मार्केट ब्रेकआउट दिया, higher high higher low higher high higher low, तो आप नोटिस कीजिएगा कि हमेशा पिछला जो स्विंग लो है जब तक ब्रेकआउट नहीं देता है तब तक आप बने रहिए मार्केट में, तब तक आप बने रहिए, डरिए मत, ठीक है। मार्केट देखिए यहाँ पे जाके इसको तोड़ा तो यहाँ पे निकल लीजिए, तब भी आपको 300 पॉइंट मिला। लेकिन आप क्या करेंगे, 10-20 पॉइंट निकाल के आप भाग जाएंगे, स्टॉप लॉस लेंगे पूरा। तो ये नहीं होना चाहिए, आपको पूरा राइड करना है, क्योंकि ये हम ऑप्शंस बायर को हर दिन ये मौका नहीं मिलता दोस्तों।
तो आपको याद रखना है कि अगर आपके एक स्टॉप लॉस एक दो दिन हिट भी होते हैं, आप पैनिक सिचुएशन में मत आइए, कोई बात नहीं, मार्केट आपसे ले रहा है तो वो देगा भी आपको, ठीक है। और इस तरह के दिन जो भी आएंगे ना, उसके लिए आप बेसब्री से बने रहिए और मार्केट आपको अच्छा मूव देगा। तो आज सोचिए कि जो भी ऑप्शंस बाइंग किए होंगे तो आज तो बहुत धमाका उन्होंने अर्न किया होगा। तो आज तो मैं कहता हूँ पूरे भारतवासियों के लिए भी बहुत खुशी का दिन है और जो ऑप्शंस बायर हैं उन लोगों के लिए भी बहुत खुशी का दिन, दिन है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हाँ, अगर आपको कुछ भी इसमें फीडबैक देना है, अगर आपको अच्छा बुरा कुछ भी लगा हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। जो भी आप जैसे लोग लर्नर हैं, जो सीखना चाहते हैं, उनके तक भी भेजिए, ताकि जितना ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा उतना क्या होगा ना, यूट्यूब क्या है लोगों तक पहुंचाता है कि लोगों को और सीखना है, लोग और जानना चाहते हैं, ठीक है। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में अगर आप फर्स्ट टाइम आए होंगे तो इस, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ और जब भी आपके पास कुछ, जब भी हमारे पास कोई नई टॉपिक आएगी, मैं इस तरह का वीडियो डालूंगा और आपके पास उसका नोटिफिकेशन भी आएगा और आप देखते रहिए। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करते हैं और फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में अगले किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।